इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अतुल लिमिटेड के स्टॉक के बारे में। स्टॉक में जो है फ्राइडे दिन लगभग चार परसेंट से भी ज़्यादा हमें गिरावट देखने को मिल चुकी है। स्कोर कार्ड डिस्कस कर लेते हैं, लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की, इन सारे पॉइंट्स पे भी डिस्कशन होने वाला है और लास्ट में जो है इसका टेक्निकल एनालिसिस भी करने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो एवरेज परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है, वैल्यूएशन इसका हाई है, ग्रोथ जो है एवरेज देखने को मिल रही है, प्रॉफिटेबिलिटी हाई है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंट्री पॉइंट की बात करेंगे तो स्टॉक जो है ओवर प्राइस्ड है लेकिन ओवरबॉट जोन में नहीं है, तो आप यहाँ से फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या फिर स्विंग ट्रेड के लिए एंट्री का प्लान करते हैं तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको उसमें एंट्री का प्लान करना है। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड। 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। एज कंपेयर टू 21 के हिसाब से अगर हम 22 को कंपेयर करेंगे, रेवेन्यू में तो काफी अच्छी हमें जंप देखने को मिल रही है लेकिन प्रॉफिट में थोड़ी सी गिरावट भी देखने को मिल रही है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट, एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। नाइन एनालिस्ट जो है हमें यहाँ पे 56% बाइंग की सलाह दे रहे हैं जो कि ठीक ठाक सलाह हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं इसका टेक्निकल चार्ट। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने जो इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। स्टॉक में जो है इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन जो हुआ करता था 7800 का, क्योंकि स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम इसी लेवल पर आके सपोर्ट लेके हमें ऊपर की ओर बाउंस करता हुआ दिखाई दे चुका था। फाइनली हमारा वो सपोर्ट लेवल जो है ब्रेक हो चुका है। ब्रेकआउट ब्रेकडाउन के चलते जो है इसमें फर्दर हमें गिरावट भी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे चुकी है। फ्राइडे के दिन काफी अच्छी हमें गिरावट इसमें देखने को मिल चुकी है। अभी नेक्स्ट सपोर्ट जोन की बात करेंगे तो यहाँ पे ऑलमोस्ट नेक्स्ट सपोर्ट जोन जो है निकल कर आ रहा है 7350 से लेके 7490 तक या फिर 500 तक का। ये वाला जो जोन रहेगा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन रहेगा। एग्जैक्टली स्टॉक जो है कैंडल्स यहीं पे सपोर्ट लेके हमें ऊपर की ओर क्लोजिंग भी देखने को मिल रही है। अगर से आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं या फिर आप ऊपर के लेवल से फंस चुके हो और अगर आप एवरेजिंग करना चाहते हैं तो ये सही समय रहेगा आपके एवरेजिंग करने के लिए। अगर आप यहाँ पे अमाउंट ऐड कर लेते हैं तो आपका जो है ऊपर से नीचे के लेवल पे आ जाएगा। अभी अगर से फ्रेश एंट्री का प्लान करेंगे, अगर से आप स्टॉक खरीदना चाहते हो तो यहाँ पे इसके नीचे का छोटा सा स्टॉप लॉस रख के आप फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। सपोर्ट के चलते फर्दर स्टॉक में अगेन तेजी कंटिन्यू ऊपर की ओर होते हुए हमें दिखाई दे सकती है। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं इसके टिकट, इस, चलते हैं इसके एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद में सर्च बॉक्स में स्टॉक का नाम हमें सर्च करना है। जैसे हमें अतुल लिमिटेड का देखना है तो हम यहाँ पे सर्च करेंगे अतुल लिमिटेड। फिर सर्च करने के बाद हमें स्टॉक का नाम सामने दिखाई देगा। अगेन उस पर टैप करने के बाद ये हमारे वॉच लिस्ट में सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। इस पर हम अगेन टैप करेंगे। यहाँ पे देखिए ऑप्शन चेन दिया है, इसके बाद में चार्ट्स दिया है, यहाँ पे स्टॉक डिटेल्स दिया है और ऊपर की साइड में आप इसका करंट प्राइस भी देख सकते हो। हमें इसका चार्ट देखना रहेगा तो हम इस पर चार्ट पे टच करेंगे। चार्ट पे टच करने के बाद देखिए हमारे मोबाइल स्क्रीन में इसका चार्ट दिखाई दे रहा है। यहाँ से हम बैक कर लेते हैं। अगेन इस पर हम टच करेंगे। टच करने के बाद में यहाँ पे बाय का ऑप्शन दिया है, बाय पे हम टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद यहाँ पे क्वांटिटी एंटर करना है। तो हम यहाँ पे मान लीजिए हमें टू क्वांटिटी बाय करना है तो हम यहाँ पे टू क्वांटिटी एंटर करेंगे और यहाँ पे लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि आप अपने मनपसंद प्राइस पे उसको खरीद सकते हो। अब मान लीजिए four seven thousand four hundred thirty one इसकी करंट प्राइस चल रही है, आपको बाय करना है सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड पे राउंड फिगर पे, तो आप इसको लिमिट में एंटर करेंगे। जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे जाएगी आपका ऑर्डर जो है लिमिट में एग्जीक्यूट हो जाएगा। अभी देखिए यहाँ पे मार्केट का भी ऑप्शन दिया है। मार्केट यानी कि जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है जब का जब तुरंत आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाता है। प्रोटोटाइप में जो है डिलीवरी और इंट्राडे है। डिलीवरी यानी कि अगर आप स्टॉक को ओवरनाइट के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी में बाय करेंगे। अगर आप स्टॉक को same day by same day sell करना चाहते हैं तो आप इंट्राडे में बाय करेंगे। यहाँ पे बाय पे टच करने के बाद कंफर्म बाय पूछेगा, कंफर्म बाय पे हम टच करेंगे, फिर हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।